नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Chikitsa tatwavigyan में। दोस्तों, भारतीय संस्कृति वर्ष भर के त्योहारों एवं पर्वों की अनवरत श्रृंखला की वैज्ञानिक व्यवस्था करती है। वसंत ऋतु में आने वाले होली का त्यौहार कूदने, फांदने और प्राकृतिक रंगों से होली खेलने का उत्सव है। दोस्तों, इसका स्वास्थ्य पर उत्तम प्रभाव पड़ता है। इन दिनों पलाश के फूलों के रंगों से होली खेलने से शरीर में गर्मी सहन करने की शक्ति बढ़ती है तथा मानसिक संतुलन बना रहता है। साथ ही मौसम परिवर्तन से प्रकुपित होने वाले रोगों से रक्षा होती है। परंतु वर्तमान में रासायनिक रंगों के अंधाधुंध प्रयोग से विभिन्न प्रकार की बीमारियां पैदा हो रही है, जिसकी पुष्टि चिकित्सकों ने भी की है। आजकल गुलाल में प्रयोग किए जाने वाले केमिकल, डिटर्जेंट और रेत रेत सिर्फ चमड़ी के लिए ही नहीं बल्कि आँखों, सांस की नली और बालों के लिए भी खतरनाक साबित हो सकते हैं। डॉक्टर अनिल गोयल, जो सीनियर डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने यह बात कही है। कृत्रिम रंगों में मिले मेलासाइट और माइका जैसे रसायन केमिकल सांस की नली, हृदय और गुर्दे अर्थात किडनी जैसे महत्वपूर्ण अंगों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। यह बात डॉक्टर आर एन कालरा, जो कि अध्यक्ष हैं इंडियन हार्ट फाउंडेशन के, उन्होंने कही है। रंगों में प्रयुक्त रसायनों का स्वास्थ्य पर अधिक दुष्प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, बाजारू रासायनिक रंग मुख्यतः इंजन ऑयल के साथ ऑक्सीडाइज्ड धातु या औद्योगिक वर्णकों अर्थात डाई के साथ मिलाकर तैयार किए जाते हैं। जैसे काला रंग को तैयार करने के लेड ऑक्साइड मिलाते हैं, जो कि गुर्दे की बीमारी होती है इससे। हरा रंग बनाने के लिए कॉपर सल्फेट मिलाते हैं, जो आंखों में जलन करता है, सूजन या फिर अस्थायी अंधत्व को प्राप्त करता है। सिल्वर रंग बनाने के लिए एल्युमिनियम ब्रोमाइड का उपयोग करते हैं, जो कैंसर लाता है। नीला रंग बनाने के लिए प्रीशियन ब्लू का उपयोग करते हैं, जो कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस नामक भयंकर एक त्वचा रोग होता है। और लाल रंग बनाने के लिए मर्क्यूरिक सल्फाइड का उपयोग करते हैं, जिससे त्वचा का कैंसर होने की संभावना होती है। अतः होली खेलें, परंतु रासायनिक रंगों से नहीं, प्राकृतिक रंगों से, जिन्हें आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों, प्राकृतिक रंग बनाने की बहुत ही सरल विधियां हैं, जिसे आप जानकर आसानी से बना सकते हैं। जैसे आपको अगर केसरिया रंग बनानी है तो आप पलाश के फूलों से यह रंग सरलता से तैयार किया जा सकता है। दोस्तों, पलाश वृक्ष को आयुर्वेद ने ब्रह्म वृक्ष नाम से गौरवान्वित किया है। पलाश के पांचों अंग अर्थात पत्ते, फूल, फल, छाल व मूल औषधीय गुणों से संपन्न है। यह रसायन वार्धक्य एवं रोगों को दूर करने वाला होता है, नेत्र ज्योति बढ़ाने वाला व बुद्धिवर्धक भी होता है। दोस्तों, पलाश के फूलों को रात को पानी में भिगो दें। सुबह इस केसरिया रंग को ऐसे ही प्रयोग में लाएं या उबालकर होली का आनंद उठाएं। यह रंग होली खेलने के लिए सबसे बढ़िया है।
शास्त्रों में भी पलाश के फूलों से होली खेलने का वर्णन आता है। इसमें औषधीय गुण होते हैं। आयुर्वेद के अनुसार यह कफ, पित्त, कुष्ठ, दाह, मूत्रकृच्छ, वायु तथा रक्त दोष का नाश करता है। रक्त संचार को नियमित व मांसपेशियों को स्वस्थ रखने के साथ ही यह मानसिक शक्ति तथा इच्छा शक्ति में भी वृद्धि करता है। दोस्तों, सूखा हरा रंग बनाने के लिए मेहंदी या हीना का पाउडर तथा गेहूं या अनाज, अन्य अनाज के आटे को समान मात्रा में मिलाकर सूखा हरा रंग बना सकते हैं। आंवला चूर्ण व मेहंदी को मिलाने से भूरा रंग बनता है, जो त्वचा व बालों के लिए अत्यंत लाभदायी होता है। सूखा पीला रंग बनाने के लिए हल्दी व बेसन मिला के अथवा अमलतास व गेंदे के फूल को छाया में सुखाकर पीस के पीला रंग प्राप्त कर सकते हैं। गीला पीला रंग बनाना है तो एक चम्मच हल्दी दो लीटर पानी में उबालें या मिठाइयों में पड़ने वाले रंग जो खाने के काम आते हैं उनका भी उपयोग कर सकते हैं। अमलतास या गेंदे के फूलों को रात को पानी में भिगो कर रखें, सुबह उबालें, इससे आपका पीला रंग तैयार हो जाएगा। लाल रंग बनाने के लिए लाल चंदन अर्थात रक्त चंदन जिसे कहते हैं, पाउडर को सूखे लाल रंग के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। यह त्वचा के लिए लाभदायक व सौंदर्यवर्धक होता है। दो चम्मच लाल चंदन एक लीटर पानी में डालकर उबालने से लाल रंग प्राप्त होता है, जिसमें आवश्यकता अनुसार पानी भी मिला सकते हैं। दोस्तों, इस तरह आप प्राकृतिक रंगों को तैयार करके होली खेलें। इससे आपके स्वास्थ्य पर आंतरिक और बाहरी रूप से व मानसिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि चैनल पर पहली बार आए तो आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।